मन जूम जूम तन जूम जूम साथ साथ चलने वाले राहे क्यों बदलते हैं राहे जब बदल जाएं तो रास्ते भटकते हैं दूर हो नजर से चाहे दिल के पास होता है चाहे दो जहां भी पालो वो ही खास होता है मांगू मैं अब कैरब से पाया है तुझको जब से इश्क तरा हमके तारी रक्स में जहाँ करू सचदा एक खुदा को पढ़ू करमाया मैं दुआ दूँ दोनों ही एक खुदा मुहाबत पढ़े सब्सक्राइब महीने से ज्यादा गुजर चुगा अभी तक दो अर्तों का पता नहीं लगा पाए मैं बहुत शर्मीदा हूं साइज वाके इस बार हमसे बहुत चूप होगे अब तक तो मुझे पहुँ जाना चाहिए मेरे पास वक्त नहीं है पर पूरे अलाके में एक मुखबर नहीं तुम्हारे पास जो के पता लगा से के वो कहां पे है मैंने शुर्फा के सारे अलाके चांद मारे हैं साइज जी मुझे थोड़ी मौलत और देते आप पर इतबार करके एक बार फिर इंतजार की सुली चड़ जाता हूं है लेकिन याद रहना है इस बार तुम्हारे पास खलती की कुन जाइश नहीं है जागिर दारों को इतला कर दी है जी साहीं सब को दारों पर बुला लिया है और साहीं नादम शाह के हवाले से भी खबर दे दी है कि इस दफ़ा हमारे अलाके से हमारे मीदवार होंगे नादम शाह को भी तला दे देना हम जी साहीं सलाम साहीं तहीं इससे चो क्या कह रहा था वह इंतिजार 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 गए समझ सबहार है मेरी है जमीन कहा गया, आस्मान निकल गया सही अगर आप बुरा ना माने तो एक बात पूछ सकता हूं आप से सही आप उसे क्यों ढूंड रहे हैं क्योंकि जैसा वो चाहती है वो तो कभी नहीं हो सकता करने के लिए दुनिया की भीड में घुम होने निकलिए है हो मिल भी गई तो क्या कहेंगे साहीं मैं तो वह सवाल पूछ लिया मैंसे जो कि मैं खुद से पूछता आ रहा हूं मैंस एक बार उसे मिलके उसे इजाज़त लेना चाहता हूं मैं मैं उसकी मौबबत को जान ही नहीं पाया यह शायद जान कर भी अनजान बनता रहा क्योंकि एब आत मैं जानता था यह मेरी दुनिया में तो उसका दाखला मनाई है इस हवेली की उची फसीलों को टाप कर इसके आंगर में कभी उतर नहीं सकती थी हो वफा सिफ शुर्फा की हवेलियों में नहीं पड़ती वो भी वफा की एक देजी थी लेकिन उसकी वफा का गदरदान यहां कोई नहीं अजय की वफा के आंगर में की आंगर की का लगक में वहां कर वफा कि भी वफान की क्या है वब प्रहें की वफा की वफा क around ट्रहें के वफाना विफ अर गाया में वफां का पाद़ में रखाना कब तक पड़ी रहोगी इस तरह कम रहे में तिल ने कप राता तुम्हार कि चलो चलो में तुम्हें कुली फ़जा में लेके चल्व आओ नहीं चंदाजी मुझे कही नहीं चाना तुपर ऐसा करते हैं क्यों न मैं तुम्हारे तबीब के पास लेचलू को इतना पत्थर दिल पी नहीं कि तुम्हे इस हाल में देखके भी तना छोड़ते हैं तरस खाक अगर अपने पास रखा, तो क्या रखा, चंदाजी? महबबत में तर्स खाना गाली देने से भी भत्तर है. लेकिन अगर आप मेली कुछ करना चाहती है, तो मुझे इस बड़े वाले मजार के मजावर के पास लेचले. तेरा जी बहुत खबरा है. कही दिनों से कुछ तब्लीली में एसूस कर रही हूँ. कि तुम अस मजार पर जाकर, उस मजावर से मिलकर, बहुत सकून मिलता है. आखिर असी क्या बात है उसमें? तहीं ऐसा तो नहीं कि तुम उस मजावर से… नहीं नहीं चंदा जी, वो तो मेरी लिए बहुत बहुत रव है. अकीदत सी हो गए है मुझे उससे. अपने जैसा लगता है मुझे अब मेरी तरह ठोक राया हूँ. अच्छा, दे चलूंगी उसके पास. लेकिन पहले जरा तुम्हारी तबियत तो संबल जाए. तुम वहां जाके तो सब कुछ भूली जाती हो. और किसी दर ने हम जैसियों को कबूल भी तो नहीं किया ना. हर जगह से धुतकारी गई हुए. बस एक वही देलीज तो है, जिसे कभी पहर करने की पाबंदी नहीं लगाई. एक बार फिर सोच लो माही, क्या ये तुमारा आखरी फैसला है? मैं पैसले करने का इख्तियार को जोगी है, भाबी. ठीक है. अगर तुम खुद को रिष्टों की इस सलीब पे कुर्बान करने का फैसला करी चुकी हो तो यूही सही है. मैं एक आखरी बार उस्ते मिला चाहती हूं. अबेली दी हर शेयर जगमक जगमक करनी चाहिए ये. मैं चाहसां के मेरी माही बल हवेली आए ते असमान दे चंद तारे तोड़के हवेली सजाते सां. बीबी सेंड, तुसाब फिकर ही ना करो जी. अल्ला ने चाहिए आते सबों को जी ठीक हो वैसी, हाँ. इंशालाँ. बीबी सेंड, असहां अजे तो सारी अतधार इंशुरू करने ने है, भस तुसा हुकम करो. हुकम हिक हिए, झालो एक में. अब क्यों मिलना चाहती है जब उससे जड़ा होने की ठानी लिये तुमने आखरी बार मिलकर उसकी मिननत करना चाहती है एक आखरी कोशिश शायद मों मेरी बात मान चाहे और वापिस घरला चाहे बहुत खुदगर्द हो मही यह आखरी कोशिश भी अपने सिकॉन के लिए करना चाहती है सिकॉन सिकॉन तो शायद अपने नसीब में ही ना हो भावी लिकिन मैं इस घर से उसकी बरबादी के हिसास से चुर्ण में रुकसत नहीं हो सकती वह कहता है उसे मुझसे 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 मुखबत है तो मुखबत में मान भी तु रखा जाता है मेरी इतनी सी बात का तु मान रखी सकता ना वो लेकिन जानती हुना आप जाना इतना असान नहीं है। बाबा साही और शाजी भी अब यही है। नहीं नहीं लेकर जा सकती। सुच्ट कर दो क्या खोज है? किस तलाश में बटकती पूरती है? यहां तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा. यही पता चल जाए कि किस चीज की खोज है. शायद फिर दिल को सकून आजाए. वो तुम्हें ढूड रहा है. उसे जा मिलो. वो ही तुम्हारी मन्जिल है. अगर वो मन्जिल है, तो फिर ओजल क्यों है? खुद क्यों नहीं चड़कर ढूम लेता मुझे? सफर का वो मकाम नहीं आया ना अभी? कि दो कर्दम चलो और सामने मन्जिल हो. मेरे लिए दुआ करेंगे? मैं खुद एक बद दुआ हूँ. पता नहीं पिर हर बार क्यों तुम दुआ की उमीद लेके मेरे पास आ जाती हो? पता नहीं कि मुझे लगता कि आप भी की दुआ मेरी नईया पार करेंगी. अंदर दर्पार में जाके ची बर के रोला. अपनी तकलीफ बयान करो. और जब सुकून मेले तो मेरे पास आना. अपना नहीं पता पासा जुआ हो. अच्छा जल्दी आजाना पता है ना नाजिम शाह को ये बातें अच्छी नहीं लगती आप सिकर नहीं करें अमीजी, हम बस यू गया और यू आए फकीना, भीवटी सरकार, आजर दरा जल्दी से जी आई माई रानी और साहबा के साथ जा मैं भी चलती तुम लोगों के साथ पर शाह जी का फोलोगा खबी सुआ हुआ के साल तुम लोगों के साथ एाफ मन जूम जूम, तन जूम जूम, मन जूम जूम, तन जूम जूम, मन जूम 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 सुनते हन अपनी धड़कन तेरे तडपने में फर्क नहीं अब मेरे दिल के धड़कने में चोटी बीबी, यह तो वह? हाँ, वही है, लेकिन यह बाग किसी को पता नहीं चलनी चाहिए, फदीरा, तुम्हें तुम्हारी माही बीबी की कसम है नाजी ना, फकीर असद के, कुरवान माही बीबी के, फकीरा की तो जबान पे, पहले हमेशा के लिए ताले लग चुके हैं, मैं, मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगी, मैं दुआ कर क्या हूँ, बाब, जाओ कर लो बाब, हम जब तक सलाम कर रहें, कर दो इतना सदाते कि हूँ हो मुझे मान क्यों नहीं लेते मेरी बात तुम्हें आखिर जिद क्या है मुझे से फराद? मेरी किसी से कोई जिद नहीं है ये जिद नहीं है तो फिर क्या है फराद? मैं तुम्हें यू रुलता हुआ नहीं देख सकती मैं आज आखरी इलतचा लेकर आए हूँ तुम्हेरे पास फिर नहीं आसकूंगी तुमसे मिलने पहरे बढ़ते जा रहे हैं मुझे पर मान रख लो मेरा हाथ जोड़ती हूँ तुम्हारे आगे मुझे जान मौंगा यहां सामने रख दूँगा वापिस आने का मुझ बोला मैंने इस बाद को अब मान लिया है कि तुम तुम मेरे मुकदर में थी ही नहीं लेकिन पीस अब मुझे यहीं पर पढ़े रहने तो मुझे अब तुमसे कुछ नहीं चाहिए मैं तुम्हे कुछ नहीं बितु नहीं सकती थे एक जूना वादा भी नहीं लेकिन अब मैं तुमसे एक बादा जरूर करूँ की फराद इस चाहन में हमारा मेल मुम्किन नहीं लेकिन उस चाहन में उस चाहन में मैं तुम्हारा साथ मांगू की अपने मालिक से मेरे इस वादे पर तो यकीन करोगे ना असी ना जुक दिल दे लोगां साड़ तिल ना यूं दुखाया कर ना जुटे वादे करया कर ना जुटिया कस्मा खाया कर तेनु किनी वारिया क्या है मैनु वन वन ना अजमाया कर तेरी आदे विच में मर जासा मैनु वन ना यादना याकर तेरी याद दे विच में मर जासा मैनु वन ना यादना मैनु वन ना यादना मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं जाना हो का मुझे तुम चाहते हूं मैं उमर भर खुद का सामना ना कर सकूं यूही कुछ से लड़ती रहूं और मर जाओं तीगए यूही कही यूही यही सिय यूही यूही कम्ता पीं जाए मैं क्यूं चाओंगा कि तुम खुद से शर्मिन दा रहा हूँ अगर इसमें तुम्हारी खुश ही है कि मैं यास से चला जाओं तो मैं चला जाओंगा लेकिन मेरी कुछ दिम्यदारियां वो मैं पूरी खरिके जाना चाहतूँ कोई मेरे आश्रे पे सबकुछ बिकरा चोड़के चला गया वो बापस आ जाए मैं उनको सबकुछ लोड़ा दू और भी मैं यास से चला जाओंगा वादा वादा मैं उम्र भर तुम्हारी असान बंद रहूंगी तेरे वादे पर जीए हम तो ये जान जूट चाना वाद माही जी वाद माही जी आप और यहां मेरे और आपके रास्ते कितनी बाद टकराएंगे अब सिकंदर साही से मिलने से पहले ही आप मना कर चुकी हैं क्या इस दर के दर्वाजे भी बंद करवाना चाहती है मेरे लिए मैं कौन होती हूं किसी पर दर बंद करने वाली भला मुझे ऐसा इक्तियार कहा हूं इक्तियार तो सारे आप ही के पास है माही जी और साही आप कमाल है आप आपकी एक नजर ने कितनों को खाक किया आज एक महलो की शहजादी को आपके कदमों में बैठे देखा है मैंने वाकरी सबसे बड़ा बादशाय इश्क है हम सब तो कनीजे हैं खादमाई हैं मिट्टी में अटी फकीरनिया सुनिये शहजादी आज मेरे दिल में आपके लिए अकीदत और भी जादा बढ़ गई है आज मुझे एसास हो गया है कि आप भी सिरफ रिश्टे ही ने भारी है मजबूर और बेबस मेरी तरह अपनी मुहपत को कुर्बान करने का होसला रखती है आप तो जाएए आज से मेरी दुआऊं के हसार में आपको भी शामिल कर लिया है मैने हाँ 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 मैं इशक नमाद जदो नीती ते मैं बुल गया तुनियां सारी तेरे दर्दी चामादे चत के मैं बुल गया रोद अवारी कि अरे शेवारी कामादे वारी अरे कि ऐसके अच्छा करें डियां तेरे दो अपने भगवास पन्कर अन्य जुआप्तर तर्य तर्दी शित्तर शित्तर शित्तव परदान रेतल के अच्यॅग मुलीन पर बिंदो ओए नूरे और तुझे शरम ना ही इसे जिन्दा मेरे सामने लिया गो लीडियों नहीं मारी तुने बेखेरत लानत हो तुछ पर तुझा यहां से अपर खादे में फुर इशाची जाएं तुछ सूली पर लटका दें लेकिन यह अलफाज मेरी जबान पर है खबरदार, खबरदार अगर किसी ने हमरी इज़त पर धबबा लगाने की कोशिश की दो और ना हमारा खुूनससाहा है और ना हिए हमारी गारत हितनी नीची है और कहां वो मामूली supervis वो मलण और कहां उची हवेली में पली हमारी इज़त अपरी गारत बेश्रक साहीं लेकिन बात यहां खतम नहीं होती शाजी खबर के मताबिक सिकंदर साहीं की नाम लेवा एक और आता देए वहां जैसे चोटी वेवी जानती है उए नोरे अगर यह खबर खलत साबित हो इना तो तुम सब के सब छे फुट जमीन के नीचे हो गए गुलाम उशाजी हमका अब की एक अवास पे अपने सीने पे खुद गोली मारूंगा लेकिन बात नारेली की इज़त किया है हम सब मनतजरें आपके हुकम के आप हुकम करें आगे आप शाजी अस्छाम लिकागा खाना लगाती हो को माही के साथ आज कहाँ गही थी? वो हम... मैंने पूछा तुम दोनों कहाँ गही थी हाज? माजी से इचासत लेकर गहते जाजी तो सवाल पूछा उसका चावाग दो कहाँ गही थी तुम दोनों? माही का केले कमरे में दम गुठरा था इसलिए उसे मजार लेकी थी होगी दूआ मिल गया सकूं माही को हाँ लेकिन हम जल्दी वापस आगें तुम से तुम्हें आकर बात करता हूँ पहले उससे पूछनू जो परबाती की जड़ है शाजी शाजी रुके ले माही क्या ये सच है मै तेरी जबान से सुनना चाहता हूँ नाजिम्शा क्या अनहोनी बातें कर रहा है बोलो ये सच नहीं है जबाब दो क्या है ये सब माही बसकर बुतर इस मसले का हल ये नहीं है सारे जमाने में रुस्वाई कराएगा मेरी जग हसाई का मौका मत ते दुश्मनों को तो सुवाई और जग हसाई तो हो चुकी बाबा साही सब लोग जान चुके कि पीर काजमिशा की इजजद हवेली की दिवार पांथ कर एक मामूली से मजारे से मिलने जाती है वो मामूली सा फकीर जो पहले हमारे ही घर में ड्राइवर था और उससे पहले पतानी कौन था और नजाने की सेरादय से हमारे घर में अंगुचा था और क्या पचा है बाबा साही देख पिटा मेरी बात साथ ये बात अभी इतनी फैली नहीं है हवेली के चंद वफादारों को पताए अगर जुरूरत पड़ी तो उनका मुपंद किया जा सकता जोश में आके कोई उल्टी सीदी अरकत ना कर दें ताकि सारे जमाने को पता लग जाए अभी जोश की नहीं होश की जुरूरत है पुदर, होश की जुरूरत है तो ठीक है भाव सही आज के बाद ये हवेली से बाहर कड़म नहीं रखेगी इतनी चल्दी हो सके से सिकंदर के साथ रुक्सरत कीजिए लिम्बे चोड़े इंदामात की जुरूरत नहीं है जो देना है दीजिए इसे इस काम में ताखीर बरदाश्ट नहीं करूंगा मैं तुम यहां क्यूं खड़ी हो जाओ लेकर जाओ इसे अंदर तुमसे तो मैं बाद में बात करती हूँ शाजी एक आजमाश खत्म होती है तो दूसरी शुरू हो जाती है पीरनी जी आपसे तो एक बेटी नी संभाली गई अफसोस सद अफसोस मैं चलूँ नाजम गई उससे में आकर कोई गलत हरकत नकर बैठे नाजम बाद में पूसरी नाजम नाजम आकर वीर कि अँगो हुआ खूँ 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 खूँ